वाहिगुर्जी का खालसा श्री वाहिगुर्जी की फते 31 मार्च 2014 दा दिन समूस सिख जगत वस्ते बहुत ही राहत पर या दिन रिया ज़़ गौर्मेंट ओफ इंडियाज सुप्रीम कोट दे विच पी सदाशिवम दिन्याई का दालत ने 1993 दे बॉम पलाच दे केज दे आरोब दे विच प्रफेसर दिविंदर पार सिंग जी पुलर नू फासी दी सजा सुनाई सी 31 मार्च 2014 दो सुप्रीम कोट ने उनना दी फासी दी सजा नू उम्बर कैद दे विच तबदील किता तो आओ असी ऐस विशे बारे चर्चा कर देया हैं रूबरू हों देयां सिख जगदी बड़ी प्रशंसनी ये शक्सियत जिना दे सिख पंतनू सदा ही मान रहा है सीनियर एडवोकेट केटी एस तुलसी जी जो कि सिख जगदे बहुत ही प्रशंसनी ये वकील हन जो की राज्य सबादे मेंबर भी हन असी उना दे बारे ऐस विशे बारे जान दे वे जानकारी लंदेयां वकील सावाही गुर्जी का खाल सावाही गुर्जी की फते आप जी ने प्रफेसर साप जी दे इस केज दे विच बड़ी ही एहम भूमी का निभाई है बड़ा ही विलखन आप जी ने किरदार निभाई है ते सानदसों के ऐस बारे कि भी ऐस केज दे विच किस तरीके दे उतार चड़ावाए किस तरीके दा इस केस दा बैक्गराउंड रहा बहुत उतार चड़ाव आए जी क्योंकि इस केस दे विच पहले थे स्प्लिट वर्डिक्ट आया स्प्लिट वर्डिक्ट था मतलब तिन जजजेज थी बेंच देच जो प्रिजाइडिंग जजज सी उन्होंने इननों बरी कीता बाकी दो जजजेज ने इननों कन्विक्ट कीता इस स्प्लिट वर्डिक्ट दे केस दे विच पहला केस है जिदे विच मौत दी सजा देती गई जिथे किते भी स्प्लिट वर्डिक्ट होए वो थे मौती सजा इस करके नहीं देती जान दी क्योंकि ए रेरेस्ट ओफ रेर नहीं समझा जा सकता रेरेस्ट ओफ रेर वो हम देने जिना दी विच जीरो परसेंट शक हुए गिल्ट दा यो दोशी हैं जिते तिन जजज जो एक जज ने ए समझा कि भी ओ निर्दोश हैं फिर भी मौती सजा देती गई ए अपने आप ते विच एक बहुत ही गलत गल में नो लग दिये पर वो हुई और वोजार रिव्यू भी डिस्मिस होया और उस्वाद मरसी पेटिशन फाइल की थी दोहुजार तिन दिज अठ साल तक सरकार मरसी पेटिशन दे उते बैठी रही कोई फैसला नहीं कीता अगर तुसी समझ देओ कि भी बहुत ही जर्म ऐसा है मानवतादे खिलाफ तो तुसी कोई फैसला करो मगर मौत दी तलवार उनने सिर्टे उत्ते लटक दी रही लटक दी रही यह नहीं जी पता लगदा कि उनने अगला सूरज चड़या देखना है कर नहीं देखना और जेड़ा सूरज गरूब होया है वो आखरी तानी यह हो जी हालत दे विच सारी दुनिया दे देशां दे विच ए मानने दा है कि ऐसा ऐसी सजा जड़ी है कि तुसी मौत दी तल्वार लटका के रखो किसे दे सिर दे उते और फैसला ना करो एग्जीक्यूट ना करो इसनों कुरूल मनने जानदा है जालिम सजा मननने जानदा है और सम्विधान दे खिलाफ मननने जानदा है मननने जानदा है इसे बिना दे उते सुप्रीम कोट ने कम से कम पांच यहां छे जज्जमेंट से विच एक है कि अगर मरसी पेटीशन दी डिस्पोजल दे विच बहुत देर हो जाए बहुत देर दा मतलब दो साल तो ज़्यादा लग जान तो उसनों मौत दी सजानों तबदील करके उमर कहते विच तबदील करना चाहिए मगर साड़े केस दे विच अठ साल दी देरी सी ज़्यादों सी पेटीशन फाइल कीती दो एक हफ़ते बाद राश्टपती ने मरसी पेटीशन रिजेक्ट कर देती बहुत अरचना आईया साड़े रस्ते दे विच जिस विले बेंच दे बहस होई सानों पूरी उमीद सी क्योंके ज्यादा तिन जजजेस बेंच पांच जजजेस बेंच ने एह हुजे फैसले कीते सी के मरसी पेटीशन दी डिले होई ताँ उमर कैद नो रद कर देना चाहिदा है मगर साड़े केस दे विच नहीं होया दो जजजेस दा फैसला जिस विले आया तो आसी बहुत हैरान होई ओदे बाद आसी रिवियू फाइल कीता रिवियू भी टिसमिस होया फिर आसी क्योरिटिव फाइल कीते क्योरिटिव पेटिशन फाइल कीती क्योंकि इस केस दे विच पहला केस है शायद जिस दे विच ए नहीं के भी थियूरेटिकल गल होया के देरी देनाल मानसिक स्थिती इनसान दी खराब हो जान दी है इस दे विच असलियत होया जैनुरी दोहजार ग्यारा तो ओ इनस्टिउट आफ हुमन बहेवियर दे विच एड्मिट ने जिथे होना दी मानसिक बिमारी दा इलाज चल रहा है सरकार नो यह भी पता सी पर राश्टरपती नो नहीं दस्या गया मगर मर्सी पेटिशन दे खिलाफ जड़ी असी रिट फाइल की थी ओवी रिजेक्ट होई और उस्तो बाद क्यूरी पेटिशन दे विच जिसले बाकी केसिस दे विच फैसला हो रा गया जिनने पुलर दी जज्जमेंट नो अपने आप गलत करार देता तो फिर सानु अमीद दी करन जागरित होई और क्यूरी टे पेटिशन लगी मैं समझता के दिविंदर पाल सिंग पुलर ने बहुत कोई चंगे करम कीते होंगे के उनने दी किसमत बहुत ही अच्छी है डिसमिस हों दे बावजूद गलत फैसला आन दे की दुबारा मिलीए इदिवास से आसी सुप्रीम कोर दे बड़े तनवादियां सारे जाज साब दे बहुत तनवादियां क्योंके इंसाफ दे इंसाफ दी सब तो वड़ी सिफ्ट देया होंदी है मरसी होंदी है उनने उसे उते मरसी दखाई है और उस दे मात दे सजा नो रद किता है ते यह सर इसी जानना चाहूंगे कि भई जिदर तक सुने जान दे कि उननो टादा कानूं दे तहर गिर्फतार किता गया है उनना दी मलब इंवाल्मेंट कोई उननो ऐसे मास्टर माइंड नहीं किया जा रहा है ते टादा कानूं दे तहर जड़े उनना ने गिर्फतारी होई यह थे कि उस दे अंदर फांसिदी सजा मुकमल किती जा सकती है मुकमल किसना किती जा सकती है उदे रद हो गई है फांसिदी सजाम रद हो गई है इना गल्लान दा कोई तलब नी है कि इस दे नाल सिर्फ अपने पारत दे कानून दे मताबिक सुप्रीम कोट अफ इंडिया दा फैसला आया है और असी तनवादी है बहुत बहुत तनवाद जी ते पर एक गार होला से पुछना चांदे हैं कि उना नों सीजोफरेनिया इंस्टिटिट वहुमन बेवियर एंड लाइट सैंसी दे विसीजोफ हां जी साइकोटिक डिसॉडर है जो भी है वह असी वाइगरून नों अर्दास कर दे हैं कि उन्होंनों सेत बख्षे और जल्दी छुट जान देने है असी ओदे बासे पूरे वसीले अपना मांगे तो दे बाद हो सगदा है कि किसे विले इंप्रूव भी हो जाना ते सर जिसना उमर कैद इंडियन गवर्मेंट दे गड़िंग उमर कैद एक चोधाक साल दी यह ते हुन की उमीद है कि सेंट्र गवर्मेंट को इन्हान नो रियायत दिखा सागदी अन्हान जील तो रिहाई वस थे असी स्टड़ी कर रहे हैं कि की करना है ठीक है एसन साधे पंथ दे महान शक्सियत सदार के टीएस तुलसी एनादसी हार्दिक तनवाद कर दें कि उनना ने एसकेश देविच एसरा अमूला किरदार निभाया वाही गुर्जी का खालसा श्री वाही गुर्जी की फते